माफिया Atique Ahmed के कंट्रोल रूम की इंडिया न्यूज़ संवाददाता से सुनिए पूरी कहानी।
चलते हैं Atique Ahmed के अपराध के उस हेडक्वार्टर में, जहां से बैठ के ना सिर्फ वो ऑपरेट करता था बल्कि वहीं से सारे धंधे संचालित होते, चाहे हथियारों के धंधे हो, लैंड माफिया कंट्रोल करना हो, बाकी चीजें कंट्रोल करनी हो। इसी दरवाजे, इसी गेट से एंट्री होती थी। ये तखत है, यहाँ अतीक के गुर्गे बैठते थे। ये टोपी भी रखी हुई है यहाँ अभी तक पड़ी हुई है, जहाँ लोग नमाज अदा करने जाते थे तो यहीं से टोपी ले लेते थे। और ये जो सेल्फ है जो खाली हो चुकी हैं, यहाँ पर तमाम सामान रखे रहते थे, पर्चियां रखी रहती थी जो गुंडा टैक्स के लिए इस्तेमाल होती थी। ये वो कुर्सी है जहां पर अतीक का एक पहलवान बैठता था, बाकायदा एक राइफल लेकर इसी दरवाजे पर दरबान की तरह। किसी को अंदर एंट्री करनी होती थी तो उसको उससे गुजर कर जाना होता था। हथियार लिए, छोटे हथियार लिए, बाकी बदमाश भी होते थे। लेकिन यहाँ पर ये वो सोफा है जहां पर अतीक जिन लोगों को भी ऑर्डर करता था कि आज तुम्हें आना है, प्रॉपर्टी डीलर, बिल्डर, छोटे व्यापारी, बड़े व्यापारी, उनको यहाँ पर बुलाकर बैठाया जाता था। यहाँ से शुरू होता Atique Ahmed का टॉर्चर रूम। यहाँ पर तमाम कुर्सियां, ये फ्रिज, छोटा फ्रिज एक रखा गया था, बाकी चीजें, ये कुर्सियां, ये टेबल, ये सोफे, ये सब रखे रहते थे। और ये कुर्सी है जिस पर वो जराइम की दुनिया का जो बदमाश माफिया डॉन Atique Ahmed वो बैठता था। आज और ताश खेलने का बहुत शौकीन था Atique Ahmed. आज ये ताश के पत्ते जिस तरह बिखरे पड़े हैं, वैसे ही Atique Ahmed की जिंदगी बिखर गई है, Atique Ahmed का परिवार बिखर गया है। ये बसपा का पोस्टर है और तैयारी चल रही थी कि shaistaparveen को बसपा से ही मेयर का प्रत्याशी बनवाया जाए और दोबारा जो राजनीतिक दखल है प्रयागराज में वो शुरू हो Atique Ahmed का उसी जोरों शोर से। हालांकि वो संभव नहीं हो पाया। उमेश पाल हत्याकांड के बाद ना सिर्फ shaistaparveen का नाम ही हट गया बल्कि उन्हें पार्टी से भी बाहर कर दिया गया। यहाँ पर ये जो जगह है ये बहुत अहम है। ये यहाँ पर डाक, यहाँ पर Atique Ahmed के सारे दस्तावेज, कानूनी सारे दस्तावेज, या कहा जाए जितने 100 से ऊपर मुकदमे चल रहे थे उन सारे मुकदमों की फाइलें, ये देखिए ये स्टाम्प पेपर रखे हुए हैं यहाँ पर। खालिद अजीम अशरफ पूर्व विधायक, अशरफ का जो लेटर हेड है विधायक का, वो पूर्व विधायक का वो रखा हुआ है। इसी लेटर हेड से अशरफ फरमान जारी करता था कि किसको क्या करना है। ये देखिए पार्षदी के लेकर के भी और कई सारे लेकर भी जो टिकट है वो यहाँ बैठकर डिसाइड होते थे। ये बहुजन समाज पार्टी की पार्षदी इलाहाबाद की बुकलेट है, कौन कहाँ से पार्षद है, पूरा डिटेल देखिए लिखा हुआ है इसमें। तो यहाँ एक तरह से कहा जाए Atique Ahmed का वॉर रूम चलता था। पॉलिटिकल पार्टियों के वॉर रूम में रणनीति तय होती है। यहाँ ये तय होता था कि किसका कौन बात नहीं मानेगा और किसको निपटाया जाए, और ये सारी बातें यहाँ पर बैठ के Atique Ahmed तय करता था। ये पोस्टर अभी भी Atique Ahmed का यहाँ एक देखिए लगा हुआ है अभी भी वैसे ही।
पेपर की कटिंग्स हैं, अखबारों में जो विज्ञापन Atique Ahmed छपवाता था वो सारी कटिंग्स यहाँ पर रखी हुई हैं। बहुत सारी चीजें, दस्तावेज। ये देखिए Atique Ahmed का, जब समाजवादी पार्टी में सुनील सुनीता देवी यादव प्रमुख, इस तरह के प्रधान और कई सारे लोगों के भी चीजें यहाँ पर मिली हैं। खादिज अजीम, Atique Ahmed का भी लेटर हेड यहाँ पर देखिए, बहुत सारे लेटर हेड Atique Ahmed के, Atique Ahmed के मुकदमों की फाइलें, मुकदमों की लंबी फहरिस्त थी Atique Ahmed की, लिहाजा वो जो फाइलें हैं Atique Ahmed की वो यहाँ पर आपको खूब सारी दिखेंगी। ये फाइलें हैं, वोटर लिस्ट हैं, बहुत सारे दस्तावेज है। देखिए ये टॉर्चर रूम भी कहा जाता था, टॉर्चर रूम के बगल में ठीक ये जो कमरा है ये गोपनीय कमरा था। ये अलमारी है, ये हर लिहाज से बहुत अहम थी। लिफाफे रखे हुए हैं कई सारे, ये देखिए लिफाफा दिखाने की कोशिश करते हैं। ये Atique Ahmed पूर्व सांसद, ये इस तरह के कई सारे लिफाफे इसी तरह रखे हुए हैं यहाँ पर, दस्तावेज खूब सारे रखे हुए हैं यहाँ पर, क्योंकि Atique Ahmed को कानूनी समझ हो गई थी इतने मुकदमों की पैरवी करते हुए, जेल जाते हुए, लड़ाई लड़ते हुए, लिहाजा उसको समझ में आता था कि कब अपराध करना है। वकीलों से बहुत इंप्रेस रहता था, वो बहुत प्रभावित होता था वकीलों से, इसीलिए यहाँ पर वकीलों का आना जाना बहुत रहता था। एक शख्स जिसकी बार बार बात आ रही है, जिसे उम्र कैद की सजा भी हुई है उमेश पाल अपहरण मामले में, वो उनके मुख्य वकील थे। और गुलाम शौलत खान हनीफ, गुलाम शौलत हनीफ की बात की जा रही है, वो उनके करीबी थे और उनका ज्यादा दखल था यहाँ पर। और ये देखिए वोटर लिस्ट, किसको क्या चुनावी, लोकसभा इक्यावन फूलपुर इलाहाबाद, यहीं से Atique Ahmed चुनाव लड़ता था लोकसभा का, तो किसको क्या मिला चुनाव निशान, ये देखिए बाकायदा सारी चीजें, ये वोटर्स को लुभाने के लिए सारी चीजें की जाती हैं। उसके अलावा Atique Ahmed का लेटर पैड, Atique Ahmed के नाम के लिफाफे, ये वो दस्तावेज हैं जो उस वक्त लोगों को डर में डालने के लिए, भय में डालने के लिए काफी थे कि Atique Ahmed क्योंकि बड़े शान से कहता था कि उसके ऊपर सौ से ऊपर मुकदमे हैं। कई सारे लोग यहाँ दिन दिन भर बैठकर इंतजार करते थे, Atique Ahmed अंदर बैठा रहता था एसी में, बाहर मिलने नहीं निकलता था, उनको सिर्फ यह जताने के लिए कि तुम कितने गैर मामूली हो उसके लिए। कई सारे बिल्डर्स को सिर्फ धमकाने के लिए यहाँ बुलाया जाता था। कई सारे लोगों को यह भी कहानियां सामने आई हैं कि इस कमरे में, इस ये जो कमरा है जिसको टॉर्चर रूम कहा जा रहा है, इस कमरे में घंटों यहीं बैठाकर बाहर वाले कमरे में यहां बुलाकर बुरी तरह से मारा पीटा जाता था। लाठी डंडों से कई सारे लठैत, असलहेधारी बदमाश, पहलवान अतीक की भाषा में कहा जाए तो यहाँ पर बैठे रहते थे। और इस टॉर्चर रूम में अतीक बड़े ठहाके लाता था, इसी कुर्सी पर बैठकर मजे लेता था, उन सारी चीजों के, किसी के दर्द को दूसरे अंदाज में बयां करता था। यहां तक कहता था कि आओ तुमको एक लप्पड़ मारने का जी कर रहा है। लोगों को यहाँ बुलाया जाता था, यहाँ भरी महफिल में बैठकर अतीक उनके मुंह पर एक तमाचा जड़ दिया करता था और बड़ी शान से कहता था देखो मैंने क्या कहा था। तो ये टॉर्चर रूम इसीलिए कहा जाता है इसको, क्योंकि यहाँ पब्लिकली भी अतीक कई लोगों को बेइज्जत करने के लिए बुलाता था, बस ये मैसेज देने के लिए कि तुम चाहे कितना बड़ा भी काम कर लो, तुम चाहे कितनी भी रुपया कमा लो, पैसा कमा लो, लेकिन जिस दिन Atique Ahmed का मन करेगा उस दिन वो तुम्हें जमीन में झुका देगा।
कैमरामैन अरशद के साथ अभिषेक सिंह, इंडिया न्यूज़, प्रयागराज। आइए हम आप।